है,
एक लाख पच्चीस हजार नया वैकेंसियाँ नवंबर के फर्स्ट वीक में आने वाली है।
आने वाली है पे चले गए।
सरकार की निगाहें उन प्रतिभावान छात्रों के बीच है, उन प्रतियोगी छात्रों के बीच है जिसमें टैलेंट है, क्षमता है, और हमें लगता है कि उनको पेशेंस रखना चाहिए।
हम्म। तेजस्वी यादव उन लोगों के लिए भी सोचे।
पूरी तरह से नज़र है माननीय नेताजी का।
नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, बीपीएससी शिक्षक बहाली परीक्षा का रिजल्ट आ गया, मगर अब कई सवाल उठ रहे हैं। जीतन राम मांझी ने कहा लैंड फॉर जॉब के बाद अब मनी फॉर जॉब जांच होनी चाहिए। हमारे साथ राजद विधायक Ranvijay Sahu हैं। बीपीएससी शिक्षक बहाली परीक्षा का रिजल्ट आया और अब सवाल खड़े हो रहे हैं कि लालू जी ने पहले लैंड फॉर जॉब किया और अब नीतीश तेजस्वी मिलकर मनी फॉर जॉब कर रहे हैं।
देखिए, आज बिहार में जो माहौल बना है, नौजवानों के बीच, युवाओं के बीच, छात्रों के बीच एक सकारात्मक माहौल बना है।
हम्म, हम्म,
आज रोजगार की बात हो रही है।
हम्म, हम्म,
माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने जो बिहार के लोगों का संकल्प लिया, जो कमिटमेंट किया, उसको लगातार लाखों लोगों की नियुक्तियां मिल रही है और बिहार अब आगे बढ़ रहा है, रोजगार की तरफ आगे बढ़ रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
हम माननीय जीतन राम मांझी जी से पूछना चाहते हैं, आप कहाँ जा बैठे हैं? आप सामाजिक न्याय के लोग रहे हैं और किनके साथ आप हो गए?
हम्म, हम्म,
आप जो आरक्षण खत्म करना चाह रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी एनडीए के लोग, आप किनकी वकालत करना चाह रहे हैं?
हम्म।
बिहार देख रहा है। अब 2024 में लोगों ने मन बनाया है कि भाजपा को भगाना है और देश बचाना है।
अभ्यर्थी तो अभी भी बीपीएससी कार्यालय के बाहर जो है वो चीख चीख कर कह रहे हैं कि भाई हम लोगों के लिए सोचिए, बहुत चीज़ें प्रक्रियाएं ऐसी अपनाई जा रही हैं जो कि सही नहीं है।
देखिए, अब तो बहाली प्रक्रिया जो नियमावली है, अब तो बिहार के सबसे प्रतिष्ठित जो कमीशन है बीपीएससी के द्वारा एग्जाम लिया गया है, तो निश्चित रूप से जो हमारे छात्र हैं, युवा हैं, नौजवान हैं, तो उनको विश्वास और फेथ तो करना ही चाहिए और हमें लगता है कि आशा देखनी चाहिए और नीयत को भी देखना चाहिए।
हम्म, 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 हम्म।
हमारे हमारे नेता का जो नीयत है, यानी सरकार की जो नीयत है,
बीपीएससी ने जो प्रक्रिया अपनाया वो सही है? एक बार ये बता दीजिए, बीपीएससी ने जो प्रक्रिया अपनाया या जो अपना रही है वो सही है?
देखिए वो नियमावली है आयोग का और वह स्वतंत्र एजेंसी है, इस सरकार का एक प्रतिष्ठान है और इतना बड़ा विश्वसनीयता है उसके बारे में कि हमें लगता है कि बीपीएससी ने जो कदम उठाया है और हमें लगता है शिक्षा के क्षेत्र में जो भी गुणवत्ता हो उसको पूरी तरह से वो फुलफिल कर रहा है।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, क्या बिहार में अब मेरिट वाले छात्र नहीं हैं, अभ्यर्थी नहीं हैं? एक लाख सत्तर हज़ार वैकेंसियाँ लगभग आप लोगों ने निकाली शिक्षक को लेकर और रिजल्ट आपने प्रकाशित किया एक लाख बाईस हज़ार कुछ का, तो एक बड़ा गैप फिर से रिक्त पदे रह गई।
नहीं, देखिए, अब जो प्रक्रियाएं हैं चयन का, जो नियमावली है, जो व्यवस्था बनी है, हमें लगता है कि सरकार काफ़ी गंभीर है।
हम्म, हम्म, हम्म,
माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय शिक्षा मंत्री जी और के के पाठक साहब जो सेक्रेटरी हैं बीपीएससी के, तमाम ऐसे पदाधिकारी हैं जिनके माध्यम से यह चयन प्रक्रिया चल रहा है। और हमें लगता है सरकार सकारात्मक की ओर बढ़ रही है और एक नया माहौल बिहार में बना है। माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी को सभी नौजवान आशा की निगाह से देख रहे हैं और उनके और उनके नीयत में किसी तरह का खोट दिखाई नहीं दे रहा है।
किस माहौल की बात कर रहे हैं जो अभ्यर्थी जो अभ्यर्थी सवाल उठा रहे हैं, आप किस माहौल की बात कर रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है।
हम बात करना चाह रहे हैं रोजगार की माहौल के बारे में।
हम्म।
बिहार में जो लोग निराशा में बैठे हुए थे उनको एक आशा की किरण जगी है और लाखों लोगों की नियुक्तियां हो रही है। इससे एक सकारात्मक माहौल बना है। और
दे कहाँ पा रहे हैं भाई आप लोग? एक लाख सत्तर की बहाली निकाली आपने, एक लाख बाईस का रिजल्ट प्रकाशित किया, फिर आप नोटिफिकेशन की बात कर रहे हैं, जारी किया जाएगा, उन रिक्त पदों को भी भरा जाएगा, तो एक लंबा प्रक्रिया तो आप अपना रहे हैं ताकि चुनाव तक हम चले।
नहीं, एक चुनाव का मुद्दा अलग है, नियुक्तियां बहाली का मामला अलग है।
हम्म। हम्म।
यानी कि सरकार के साथ या जनता के साथ माननीय नेता ने जो कमिटमेंट किया, वादा किया, उस ओर तो हमारी सरकार आगे बढ़ रही है।
हम्म। नियोजित बयालीस हज़ार, लगभग बयालीस हज़ार नियोजित शिक्षक हैं जो कि पास हुए इसमें बीपीएससी एग्ज़ाम में। फिर लगभग पंद्रह से अट्ठारह हज़ार की संख्या है जो कि दूसरे राज्यों के हैं। तो फ्रेशर्स जो हैं उनकी संख्या तो बहुत कम है, तो फिर जो नए नौनिहाल युवा हैं उनको कहाँ आप रोज़गार में Adjust कर रहे हैं?
नहीं, अभी जो नई प्रक्रिया आने वाली है, नई बहाली जो आने वाली है, लगभग एक, एक लाख पच्चीस हजार नया वैकेंसियाँ नवंबर के फर्स्ट वीक में आने वाली है।
आने वाली है, आने वाली है पे चले।
और ये हमें लगता है कि बिहार के लिए एक बड़ा तोहफा होगा।
हम्म।
यानी अभी जो त्योहारों का मौसम चल रहा है, युवाओं के लिए, नौजवानों के लिए एक खुशी का माहौल है।
हम्म।
जितने लोगों की नियुक्तियाँ की प्रक्रियाएं चल रही है और बिहार में इतनी बड़ी प्रक्रिया आप जो बहाली का आज तक कभी नहीं हुई, इतिहास में पहली बार इतने बम्पर वैकेंसी हम कह सकते हैं कि नौजवानों के बीच युवा सरकार, तेजस्वी जी की सरकार ने लेके आया है।
हम्म। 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 अच्छा, उन अभ्यर्थियों को क्या कहेंगे जो अभी सवाल खड़े कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बड़ा जो है वो धांधली हुआ है, इस पे जांच होनी चाहिए, आंकड़े सही नहीं है, कई सवाल उठा रहे हैं, उन अभ्यर्थियों को क्या कहेंगे?
देखिए, वैसे हम छात्रों, अभ्यर्थी को, कैंडिडेट को ये कहना चाहते हैं कि आप धीरज धरें, पेशेंस धरें।
हम्म।
सरकार की निगाहें उन प्रतिभावान छात्रों के बीच है, उन प्रतियोगी छात्रों के बीच है जिसमें टैलेंट है, क्षमता है, और हमें लगता है कि उनको पेशेंस रखना चाहिए।
हम्म।
सरकार की पूरी नज़र है आप पर, पूरी तरह से नज़र है माननीय नेताजी का।
तेजस्वी यादव उन लोगों के लिए भी हम्म। तो आपने सुना, तेजस्वी यादव युवा हैं और युवाओं पर पूरी तरीके से फोकस कर रहे हैं, मगर सवाल जो उठ रहे हैं उन्हीं सवालों को लेकर हम रणविजय साहू से जुड़ रहे थे, राजद के विधायक हैं। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।